नमस्कार दोस्तों दोस्तों पोस्ट ऑफिस में आ चुकी है नई भर्ती। जी हां दोस्तों, दसवीं पास कैंडिडेट्स के लिए डाक विभाग में बम्पर भर्ती की सूचना जारी हो चुकी है। जी हां दोस्तों, दो नए नोटिफिकेशन जारी हो चुके हैं। आपको बताएंगे दोनों भर्ती की पूरी जानकारी। डाक विभाग की ओर से इस साल 2021 की नई भर्ती जारी हो चुकी है, जो कि ग्रामीण डाक सेवक जीडीएस की पोस्ट पर यह भर्ती होने जा रही है। दोस्तों इसकी भर्ती के लिए आवेदन जो है शुरू हो चुके हैं। आपको बता देते हैं ऑनलाइन फॉर्म जो है शुरू हो चुके हैं। ये रहा ऑनलाइन फॉर्म ग्रामीण डाक सेवक का। यहां पर आप देख सकते हैं पूरा फॉर्म यहां पर मांगा गया है और यहां पर कौन कौन से विद्यार्थी अप्लाई कर सकते हैं, फॉर्म आपको कैसे भरना है। और ध्यान दीजिएगा, फॉर्म भरने से पहले आपको इस वीडियो को अंत तक देखना है। काफी सारे कैंडिडेट्स के फॉर्म जो है रिजेक्ट हो रहे हैं। जी हां दोस्तों, हम आपको बताएंगे कैसे आप सही तरीके से इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो वीडियो में अंत तक बने रहेगा, आपको पूरी जानकारी आज की इस भर्ती की मिलने वाली है आज के इस वीडियो के अंदर। तो आगे बढ़ने से पहले जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर करें। इसी प्रकार नौकरियों की जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। तो दोस्तों डाक विभाग की तरफ से आ चुकी है भर्ती, जो कि इस साल 2021 की नई भर्ती है। केवल दसवीं पास कैंडिडेट्स के लिए भर्ती होने जा रही है। दोस्तों अगर आप दसवीं के अलावा बारहवीं या स्नातक ग्रेजुएट पास भी हैं तब भी आप दसवीं बेसिस पे अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इस भर्ती की जो अंतिम तिथि है वो है सात अप्रैल। तो सात अप्रैल तक जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। तो सात अप्रैल तक इसके आवेदन चलेंगे। आवेदन पहले से ही शुरू हो चुके हैं। तो आपको बताएंगे इस भर्ती की पूरी जानकारी ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से। और दोस्तों यहां पर आपके लिए सबसे अच्छी बात यह है कि यहां पर आपकी कोई भी परीक्षा नहीं होगी, ना ही कोई आपका इंटरव्यू होगा। मतलब कि सीधी भर्ती होने जा रही है बिना परीक्षा बिना इंटरव्यू के। तो दोस्तों सीधी भर्ती अगर आप पाना चाहते हैं बिना परीक्षा के तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और डाक विभाग की इस भर्ती के लिए आवेदन जरूर कीजिएगा। चलिए आपको लेकर चलते हैं सीधा वेबसाइट पर। दोस्तों डाक विभाग की इस भर्ती की पूरी जानकारी और आवेदन करने का लिंक मिलेगा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर Sarkari Today News dot com पर। तो आज ही गूगल में सर्च करें Sarkari Today News dot com. दोस्तों हमारी इस ऑफिशियल वेबसाइट के अलावा एक और नई वेबसाइट है, वहां पर भी आप जाकर के सरकारी नौकरियों की जानकारी पा सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं नियोवलटेक डॉट को डॉट इन पर। तो यहां पर भी आप जाकर के भर्तियों की जानकारी लें और अप्लाई करें। दोस्तों ये रहा ऑफिशियल नोटिफिकेशन, जैसा कि आप देखते हैं बीपीएम का है, एबीपीएम का है, डाक सेवक का है। तो दोनों ही भर्तियां यहां पर देखने को मिल रही है। दो नोटिफिकेशन जारी हो चुके हैं। यहां पर आपको बताते हैं सात अप्रैल तक जो है आप अप्लाई कर सकते हैं। एक एक करके आपको बताते हैं दोनों ही भर्तियों के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों चंडीगढ़ पोस्टल सर्कल में आई ग्रामीण डाक सेवक जीडीएस की भर्ती के बारे में, जो कि आवेदन ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। एक हजार चार सौ इक्कीस पदों पर यह बड़ी भर्ती की सूचना जारी हो चुकी है, जिसमें आपका सिलेक्शन प्रोसेस में कोई भी एग्जाम नहीं होगा, केवल मेरिट के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। सैलरी आपको मिल रही है दस हजार से चौदह हजार पांच सौ रुपए प्रति माह। वहीं उम्र सीमा जो है अठारह से चालीस साल है। आयु सीमा में छूट अलग से है रिजर्व कैंडिडेट्स को। वहीं एप्लीकेशन फीस जो है अदर कैंडिडेट्स के लिए सौ रुपए है और रिजर्व कैंडिडेट्स और फीमेल और पीएच के लिए बिल्कुल फ्री है। पेमेंट जो है आप ऑनलाइन करा सकते हैं किसी भी माध्यम से। एजुकेशन क्वालिफिकेशन जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि दसवीं पास अभ्यर्थी जो है आवेदन कर सकते हैं। अगर आप दसवीं के अलावा बारहवीं या स्नातक ग्रेजुएट पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। चंडीगढ़ छत्तीसगढ़ की पोस्टल सर्कल है, यहां पर जॉब लोकेशन है।
आठ मार्च से लेकर के सात अप्रैल तक आवेदन चलेंगे। आवेदन करने का लिंक ये रहा नोटिफिकेशन के साथ में। दोस्तों दूसरी भर्ती की ओर बढ़ते हैं, बात करते हैं केरला पोस्टल सर्कल में आई ग्रामीण डाक सेवक जीडीएस की नई भर्ती की। इसके लिए भी ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुके हैं। कुल पद जो है एक हजार चार सौ इक्कीस है। सिलेक्शन प्रोसेस में केवल मेरिट के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। सैलरी आपको मिल रही है दस हजार से चौदह हजार पांच सौ रुपए प्रति माह और यहां पर उम्र सीमा भी अठारह से चालीस साल है। आयु सीमा में छूट अलग से है रिजर्व कैंडिडेट्स को। वहीं एप्लीकेशन फीस यहां पर अदर कैंडिडेट जैसा कि जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपए है, बाकी एससी, एसटी, पीएच और फीमेल के लिए बिल्कुल फ्री है। पेमेंट जो है आप ऑनलाइन करा सकते हैं किसी भी माध्यम से। एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहां पर भी दसवीं पास है कम से कम, तो दसवीं के अलावा अगर आप बारहवीं या ग्रेजुएट हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके भी आवेदन आठ मार्च से सात अप्रैल तक चलेंगे। ये रहे आवेदन करने के लिंक नोटिफिकेशन के साथ में। चलिए अब आपको बताते हैं अप्लाई कैसे करना है। दोस्तों आवेदन करने की लिंक ये रहे, यहां पर आप क्लिक करके आ जाएंगे नए पेज पर, जो कि पोस्ट ऑफिस का ऑफिशियल वेबसाइट का करियर पोर्टल है। यहां पर आपको करना होगा सबसे पहले रजिस्ट्रेशन पर क्लिक। यहां पर आपके सामने आ जाएगा ऑनलाइन फॉर्म, ग्रामीण डाक सेवक का ऑनलाइन फॉर्म आ जाएगा। ध्यान दीजिएगा यहां पर काफी सारे विद्यार्थी जो हैं गलतियां कर रहे हैं, क्योंकि यहां पर आवेदन करने से पहले आपके पास में दसवीं की मार्कशीट होनी चाहिए, जिसके माध्यम से आप जो है आपका पूरा नाम, आपके पिताजी का नाम, आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर दसवीं की मार्कशीट के अनुसार ही डालनी होगी, वरना आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट हो जाएगा। उसके बाद mobile number, Aadhaar card number, email ID, gender, community मतलब कि जनरल, ओबीसी कौन सी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं। उसके बाद दसवीं आपने कहां से पास आउट की है, कौन से सन में पास आउट की है, वो सारी जानकारी आपको यहाँ पर डालनी होगी। साथ ही साथ ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पर डाल करके चेक बॉक्स को राइट कर देना है, दोनों को प्रीव्यू करना है और सबमिट करना है। बस इसी प्रकार आपको पोस्ट ऑफिस की इस भर्ती के लिए अप्लाई करना होगा। दोस्तों इस भर्ती को लेकर के कोई भी सवाल हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा, जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।